सांसद भी मंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ के लिए सांसदों को आप फोन सांसदों के पास जाना शुरू हो गए हैं। अमित शाह, नितिन गडकरी, राजनाथ सिंह को फोन आया है तो प्रह्लाद जोशी, अनुप्रिया पटेल, राम मोहन नायडू को भी फोन गया है। डॉक्टर चंद्रशेखर पेम्मासानी, जीतन राम मांझी को भी फोन आया है। इधर अगर बात करें मध्य प्रदेश से तो शिवराज और सिंधिया का भी मंत्री बनना तय है। ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी फोन कॉल आया है। शिवराज सिंह चौहान भोपाल से दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। तो वहीं हिमाद्रि सिंह के नाम को लेकर भी चर्चा चल रही है। तो बड़ी खबर, बड़ी अपडेट आपको बता दें, आज देर शाम सात सवा सात बजे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद की तीसरी बार शपथ लेने जा रहे हैं, लेकिन उनके साथ ही तमाम मंत्री भी आज शपथ लेंगे। जिसमें अगर बात करें तो मध्य प्रदेश से शिवराज सिंह चौहान को फोन आ चुका है, ज्योतिरादित्य सिंधिया को फोन आ चुका है। शिवराज सिंह चौहान भोपाल से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। तो हिमाद्रि सिंह के नाम को लेकर भी चर्चा चल रही है। चलिए, कौन कौन से वो सांसद हैं जिनके पास फोन आया है वो भी हम आपको बताते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश से शिवराज सिंह चौहान, ज्योतिरादित्य सिंधिया, हिमाद्रि सिंह का ये खबर आ रही है कि उनको भी शायद फोन पहुंचा है। राजनाथ सिंह को फोन पहुंचा है, नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, शिवराज सिंह चौहान, जीतन राम मांझी, कुमारस्वामी, रामनाथ ठाकुर, अनुप्रिया पटेल अपना दल एस से है, जयंत चौधरी आरएलडी से, मोहन नायडू टीडीपी और पी चंद्रशेखर पेम्मासानी टीडीपी से। तो ये वो लोग हैं जिनके पास फोन कॉल आ चुके हैं और ये सभी दिल्ली के लिए रवाना है। तो आज तीसरी बार मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं और खबर है कि 35 से ज्यादा सांसद भी मंत्री पद की शपथ आज लेंगे। तो देखिए, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी अब खबर है कि वो दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और उनके पास फोन कॉल आ चुका है। लेकिन दिल्ली जाने से पहले उन्होंने क्या कुछ कहा मीडिया से, जरा वो भी सुन लीजिए।
देश का सौभाग्य है मोदी जी तीसरी बार शपथ ले रहे हैं। विकसित भारत का संकल्प पूरा होगा, जन कल्याण होगा, देश विश्व गुरु बनेगा। देश का सौभाग्य है मोदी जी तीसरी बार शपथ ले रहे हैं, विकसित भारत का संकल्प पूरा होगा।
और चले अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे न्यूज हेड शरद द्विवेदी हमारे साथ जुड़ गए हैं। शरद जी, ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान दो नाम तो फाइनल है, क्या कोई और भी मध्य प्रदेश से?
देखिए, नाम निश्चित तौर पर वी शर्मा जी का भी निश्चित माना जा रहा है और महत्वपूर्ण जिम्मेदारी उन्हें भी केंद्रीय मंत्रिमंडल में मिल सकती है। और जिन सांसदों के पास अब तक फोन पहुंचे हैं, नाम लगभग लगभग सारे सीनियर बीजेपी के लीडर्स हैं। राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, जीतन राम मांझी, कुमारस्वामी जेडीए से हैं ये, रामनाथ ठाकुर ये भी जेडीए से हैं, चिराग पासवान एलजेपी से हैं, लोक जनशक्ति पार्टी जो है, अनुप्रिया पटेल अपना दल से, जयंत चौधरी आरएलडी से, प्रताप राव जाधव शिवसेना से, मोहन नायडू टीडीपी से और पी चंद्रशेखर पेम्मासानी ये भी टीडीसी से आते हैं। तो नेताओं के पास अभी इसके पहले थोड़ी देर पहले अमित शाह जी के यहाँ एक बैठक हुई थी, जिसके बाद ऑलमोस्ट ये सूची फाइनल हो गई है। और वीडी शर्मा जी और शिवराज जी निश्चित तौर पर ये दोनों प्रमुख नाम हमें मध्य प्रदेश से देखने को मिल सकते हैं। और इसी तरह छत्तीसगढ़ से बृजमोहन अग्रवाल जी का नाम सबसे ऊपर है और बघेल साहब जिन्होंने अपने ही रिलेटिव भूपेश बघेल जी को पराजित किया है, उनका नाम भी सूची में बताया जा रहा है। तो थोड़ी देर में तस्वीर और साफ हो जाएगी क्योंकि सांसदों के पास फोन पहुंचने लगे हैं और उनकी तरफ से कंफर्मेशन भी आने लगा है। दिनेश।
चलिए, शुक्रिया शरद जी जानकारी के लिए। तो निश्चित तौर पर जिन लोगों को फोन पहुंचे हैं उनका दिल्ली पहुंचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है, लेकिन उम्मीद यह है कि मध्य प्रदेश ने जिस तरह से इस बार बेहतर प्रदर्शन किया है, यानी कि उनतीस की उनतीस सीटें बीजेपी की झोली में जीत कर डाली हैं, तो निश्चित तौर पर यहां मध्य प्रदेश की जो भागीदारी है वो मोदी कैबिनेट में इस बार बेहतर पहले की स्थिति में देखने को मिल सकती है। चलिए और अधिक समझते हैं क्या कुछ चर्चाएं चल रही हैं, किस तरह का माहौल है। ग्वालियर से हमारे सहयोगी उमेश पारासर हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो वहीं लखनऊ से आलोक राय भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। चलिए यूपी से पहले जान लेते हैं। आलोक, उत्तर प्रदेश में इस बार बेहतर प्रदर्शन बीजेपी का नहीं रहा पा, रह पाया, तो क्या माना जाए, क्या इस बार जो मोदी कैबिनेट का चेहरा है उसमें उत्तर प्रदेश की जो शकल सूरत है वो कम देखने को मिल पाएगी?
देखिए, बिल्कुल उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है और देश में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में है और बीजेपी ने इसीलिए इस बार भी लक्ष्य तय किया था कि वो 80 के 80 सीटें जीतेगी। लेकिन अगर परिणामों की बात करें तो जो 2019 का परिणाम था या उससे पहले 2014 का, अपेक्षा के अनुरूप 2024 में नहीं रहा। तो ये तो तय है कि उतनी तरजीह उत्तर प्रदेश को इस बार नहीं मिलेगी, क्योंकि जितने मंत्री, अगर हम पिछले कार्यकाल की बात करें, पिछले कैबिनेट की, मोदी कैबिनेट टू की, तो उसमें उत्तर प्रदेश से बहुत ज्यादा मंत्री थे। प्रधानमंत्री समेत तकरीबन पंद्रह मंत्री केंद्र में शामिल थे, केंद्र में मंत्री पद पर थे। लेकिन इस बार जो है, जाहिर है ये जो जानकारी सामने आ रही कि इस बार उतनी तरजीह नहीं रहेगी। हाँ, जो सहयोगी दल हैं उनका मंत्री बनना तय है, उनके पास सूचना भी पहुंच गई है। जयंत चौधरी दो सीटों पर उनकी पार्टी लोकदल जो है चुनाव लड़ी थी, दोनों सीटें जीत गई हैं, तो जयंत चौधरी का मंत्री बनना तय है। इसके अलावा अपना दल मुखिया जो अनुप्रिया पटेल हैं वो मिर्जापुर से चुनी गई हैं, हालांकि एक सीट वो हार गई हैं, दो सीटों पर वो लड़ी थी एनडीए गठबंधन के तहत, तो पिछली बार भी वो मंत्री थी। तो ये माना जा रहा है कि अनुप्रिया पटेल के पास भी फोन जो है पहुंच गया है। हालांकि जो अभी हमने बात की तो उन्होंने कहा कि अभी हम इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जो जानकारी सामने आ रही है कि उनका मंत्री बनना तय है। इसके अलावा जो है अगर बात करें तो दो मंत्री, तीन मंत्री, दो या से तीन मंत्री चुनाव भी जीते हैं।
आगरा से एसपी सिंह बघेल जीते हैं, वो भी पिछली सरकार में मंत्री थे, तो उनका मंत्री बनना तय माना जा रहा है। महाराजगंज से जो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री थे पंकज चौधरी, वो चुनाव जीते हैं, तो ये माना जा रहा है कि उनको भी फिर से मंत्री पद दिया जाएगा। राजनाथ सिंह बीजेपी के बड़े नेता हैं, रक्षा मंत्री थे मोदी टू में, तो ये ये तय है कि उनको भी मंत्री पद दिया जाएगा। इसके अलावा और किसे मंत्री बनाया जाएगा, अभी किसके पास फोन पहुंचा है, ये जानकारी सामने नहीं आ पा रही, क्योंकि अभी बहुत से लोगों ने कह, कहा है कि वो इंतजार कर रहे हैं। हालांकि कुछ देर में तस्वीर साफ हो जाएगी, क्योंकि साढ़े ग्यारह बजे करीब प्रधानमंत्री चाय पर मिलेंगे, तो वही लोग जो जानकारी सामने रही कि वही लोग चाय पर प्रधानमंत्री से भेंट करेंगे जिनको जो है कैबिनेट में शामिल करना है। लेकिन ये तय है कि जो बीजेपी की अपेक्षाएं थी उत्तर प्रदेश से वो पूरी नहीं हुई, सीटें बहुत घट गईं, आधे से ज्यादा कम हो गईं। तो कुल मिलाकर इसका असर कहीं ना कहीं मंत्रिमंडल पर भी देखने को मिलेगा। और निश्चित तौर पर अगर बात करें उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्यों की, तो बिहार का पलड़ा जो कहा जा रहा है कि इस बार भारी रहेगा, क्योंकि वहां एनडीए मजबूत है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में क्लीन स्वीप किया है, तो वहां भी भारी रहेगा। तो कुल मिलाकर ये अभी तक की जो है जानकारी।
निश्चित तौर पर अब देखना होगा कौन से वो चेहरे हैं जो इस बार मोदी कैबिनेट में अपनी जगह बना पाते हैं, देखना बड़ा दिलचस्प होगा। चलिए उमेश भी हमारे साथ बने हुए हैं ग्वालियर से। उमेश, ज्योतिरादित्य सिंधिया को फोन आ चुका है, किस तरह की चर्चाएं हैं, क्या माहौल है ग्वालियर में?
देखिए दिनेश, बिल्कुल जिस तरह से जो है गुना लोकसभा सीट से ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बम्पर जीत हासिल की थी और तभी से कयास ये लगाए जा रहे थे कि इस बार केंद्रीय मंत्रिमंडल में ज्योतिरादित्य सिंधिया को जगह मिलेगी और ऐसा ही हुआ। उनके पास फोन भी आ गया है और लगातार चर्चा भी थी। अब लगभग जो है तस्वीर कुछ देर में साफ हो जाएगी, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया को बुलावा आ गया, फोन आ गया और वो वहीं मौजूद है। अभी जब बैठक होगी कुछ देर बाद तब जो पूरी तस्वीर है वो सामने आ जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं ग्वालियर चंबल की जिस तरह से जो चार लोकसभा सीटें हैं उन पर बम्पर जो बीजेपी ने जीत हासिल की है और पूरे मध्य प्रदेश में कांग्रेस को क्लीन स्वीप किया है, तो यही वजह है कि इस बार जो है मध्य प्रदेश सहित ग्वालियर चंबल का कद भी निश्चित तौर पर ही मंत्रिमंडल में बढ़ने जा रहा है। और जिस तरह से आप ज्योतिरादित्य सिंधिया की जो है मंत्रिमंडल में जगह मिलने को लेकर काफी जो है ग्वालियर के लोगों में उत्साह काफी नजर आ रहा है। पहले से भी चर्चाएं थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को मंत्रिमंडल में जगह मिल रही है। अब यही है कि मंत्री पद कौन से विभाग का होता है, कोई अच्छा विभाग उनको मिलता है तो निश्चित तौर पर ही ग्वालियर चंबल की नहीं पूरे मध्य प्रदेश में कहीं ना कहीं पूरे देश में जो है विकास की लहर आगे बढ़ेगी। जिस तरह से अभी फिलहाल में जो ज्योतिरादित्य सिंधिया उड्डयन मंत्री हैं, उन्होंने तमाम जो है विमान यहाँ से शुरू किए, एयरपोर्ट नया बनवाया और लोगों को यही उम्मीद है कि इस बार भी ऐसा विभाग मिले जिससे ग्वालियर की तस्वीर बदल सके और उसके साथ ही पूरे देश की तस्वीर बदल सके।
जिस तरह से जो है लगातार अब कयास भी लगाए जा रहे हैं, थोड़ी देर में तस्वीर भी साफ हो जाएगी। ज्योतिरादित्य सिंधिया निश्चित तौर पर ही मंत्री बनने जा रहे हैं और इसके साथ ही भाजपा जो है अपने जो है निर्णयों को जिस तरह से जो निर्णय लेने में जो आश्चर्यचकित होती है, हमने विधानसभा चुनाव में भी देखा था और इस बार भी ऐसा लग रहा है कि कुछ जो मंत्रिमंडल में जो चेहरे शामिल होंगे वो भी कहीं ना कहीं चौंकाने वाले चेहरे भी सामने आ सकते हैं। दिनेश।
चलिए, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी के लिए। तो निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश के लिए बड़ी महत्वपूर्ण बात हो जाती है ज्योतिरादित्य सिंधिया को किस विभाग में मौका मिलने वाला है, क्योंकि लगातार उनको जो पिछली कार्यकाल में जिम्मेदारी दी गई नागरिक उड्डयन मंत्री की, बाकायदा उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को मेहनत के साथ निभाया था और यही वजह रही कि वो प्रधानमंत्री मोदी के विश्वास पात्र बने रहे और इस बार उन्हें पहले ही कैबिनेट में पहले ही तरजीह दी जा रही है। तो निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश के लिए भी महत्वपूर्ण बात है। और दूसरा चेहरा शिवराज सिंह चौहान, ये चेहरा बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। चार बार के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, छह बार के विधायक और छह बार के सांसद, एक बड़ा चेहरा। और इस बार ज्योतिरादित्य, इस बार शिवराज सिंह चौहान को भी मोदी कैबिनेट में शामिल किया जा रहा है। क्या उन्हें जिम्मेदारी मिलने वाली है, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन मध्य प्रदेश के लिहाज से ये बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन अब खबर ये भी है कि मध्य प्रदेश से इस बार कुछ और लोगों को भी मौका दिया जा सकता है, क्योंकि लोकसभा चुनावों में जिस तरह से मध्य प्रदेश ने प्रदर्शन किया है, उनतीस की उनतीस सीटें जीती हैं, तो निश्चित तौर पर उसका तोहफा भी कुछ ना कुछ मिलेगा। आलोक जी भी हमारे साथ जुड़े थे। आलोक जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए। तो उत्तर प्रदेश में भी इस बार चेहरे देखने को मिलेंगे, लेकिन जिस तादाद में, यानी कि जिस संख्या में पहले कार्यकाल और दूसरे कार्यकाल में मोदी कैबिनेट में उत्तर प्रदेश से जो शामिल हुए, इतने चेहरे इस बार नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस बार उत्तर प्रदेश में बेहतर प्रदर्शन भाजपा नहीं कर पाई है। हालांकि अब कौन-कौन से चेहरे होंगे वो भी आपको बता देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनको मतलब आ, फोन कॉल पहुंच चुका है। कुमारस्वामी जेडीए से हैं, रामनाथ ठाकुर हैं, अनुप्रिया पटेल हैं, जयंत चौधरी हैं, मोहन नायडू हैं, पी चंद्रशेखर हैं, ये वो लोग हैं इनके पास फोन कॉल पहुंच चुके हैं, यानी कि ये लोग मोदी कैबिनेट का हिस्सा बनेंगे। चलिए।